हलो डियर पेरेंट्स आज मैं आपके साथ आपके बच्चों का वजन बढ़ाने वाली हेल्दी वेट गिन सेरलेक्स रेसेपी शेयर करने जा रही हूँ और यकीन माने दोस्तों अगर आप इस तरह से सेरलेक्स बनाकर घर पर ही तयार करेंगे तो मारकेट से भी बढ़िया सेरलेक्स घर पर ही बनकर तयार हो जाएगा वो भी बहुत ही कम बज़ट में और आप ये घर पर ही बनावा सेरलेक्स अपने बच्चों को खिलाएंगे तो बच्चों का वजन भी बढ़ने लग जाएगा वो भी हेल्दी तरीके से तो फिर आईए इस हेल्दी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं इस हेल्दी सेललेक्स को बनाने के लिए मैंने यहां पर कुछ सामगरी ली है तो सबसे पहले हम यहां पर ले रहे हैं चार छोटे चमबच चावल तो साबुच चावल लिया है आप चाहें तो टुकड़ी वाला चावल भी ले सकते हैं पांस से छे काजू लिये हैं दस से पंद्रा मैंने बदाम ली है यह देखिए और दो छोटे चमबच मूंकी दाल बिना चिलके वाली दो छोटे चमबच मुंग की डाल छिलकी बाली और तो इसमें से जो भी सामगरी आप चाहें तो घटा या बड़ा भी सकते हैं और सबसे पहले हम सभी सामगरी को अच्छे से वाश कर लेंगे तो इसे वाश करने के लिए थोड़ा बड़ा mixing bowl ले लिया है मैंने और ये जो सभी सामगरी है इसे हम डाल देंगे बाउल में और इसे के साथ अब इसमें हम बदा मुंगफली और काजू भी अड़ कर देंगे तो सभी चीजें हमने बाउल में डाल दी है अब इसमें हम मिलाएंगे पानी तो एक बड़ा ग्लास भर कर पानी डाल देंगे और इसे देखिए इस तरह से अच्छे से मसलते हुए इसे दो से तीन बार अच्छे से हम वाश कर लेंगे और इसका सारा एक्स्रा जो भी पानी है इसे हम बाहर निकाल देंगे तो यह देखें मैंने इसे वाश कर लिया है और इसका एक्स्रा पानी मैंने निकाल दिया है और अब मैंने याँ पर थोड़ा सा बड़ा दूसरा mixing बाउल लिया है इसके ओपर हम छलनी लगा देंगे और जो wash की भी सभी सामगरी है इसे हम छलनी के ओपर डाल देंगे और अब इसे हम छलनी के ओपर ही फैला देंगे लगभख दो मिनिट के लिए जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वह बाहर निकल जाएगा तो लगबख दो मिनिट के लिए मैंने इसे चलनी के उपर ही छोड़ दिया था और यह देखे इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो बाहर निकल गया है और अब इसे हम सुखा लेंगे तो इसे सुखाने के लिए मैंने कॉटन का कपड़ा ले लिया है और इसके उपर यह वाश की भी सभी सामगरी है इसे हम डाल देंगे और अब इसे हम फैला देंगे और इसे सुखा लेंगे लगबख आधे घंटे के लिए जिससे कि इसमें जो भी नम्मी होगी और पानी होगा वो भी बाहर निकल जाएगा तो यह देखे मुझे आधा गंटा हो चुका है इसे सुखाए हुए यह देखे अच्छे से सूख गया है और इसकी नम्मी भी निकल गई है तो एक बार आप इसे इस तरह से कपड़े से पहुच लेंगे और इसे बाउल में निकाल लेंगे और यह बहुत ही जड़ा हैल्द पर पैन रख दिया है और यह हलका गरम हो चुका है तो अब इसे हम डाल देंगे पैन में और इसे लगातार चलाते वे डायरोस्ट कर लेंगे 10-15 मिनिट के लिए बिलकुर मीडियम फ्लीम पर तो चमच हमें इसमें लगातार चलाते रहना है नहीं तो यह जल भी सकता है और हम गैस बंद कर देंगे और इसे अलक बर्तन में निकालकर रिसे हलका सा थंडा होने देंगी तो गैस की फ्लीम को आफ कर दिया है और अब इसे हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हम फैला कर रख देंगे 10-15 मिंट के लिए जिसे की अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो पंदर मिंट हो चुके हैं और ये देखे, सभी चीज़े अच्छे से ठंडी हो गई है और क्रिश्पी भी हो गई है ये देखे, मैं आपको दिखाती हूं और सभी चीजों को अब हम ग्राइंड कर लेंगे तो इसे ग्राइंड करने के लिए ग्राइंढ जार ले लिए है मैंने और रोस्ट की भी सभी सामकरी को अब हम जार में डाल देंगे दोस्तो वीडियो के बीच में आप से एक च्छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको रेसेपी पसंद आए तो प्लीज आप इसे लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो देखे मैंने इसे जार में डाल दिया है अब हम जार का ठककर लगा देंगे और इसका बारिक पाउडर बना कर तयार कर लेंगे तो इसे हम अब शान लेंगे और सबी सामगरी को अब हम छलने के उपर डाल देंगे आ और और अब इसे हम चान लेंगे और यह बहुत ही आसान तरीका है घर पर ही सेरलेक्स बनाने का तो एक बार आप इसे जरूर ट्राइब कीजिएगा बहुत ही हेल्थी सेरलेक्स बनकर तयार हो जाएगा तो इस देखे सभी सामगरी को मैंने चान लिया है और यह जो पार्ट बज़ किया है इसे अगली बार जब भी आप सेरलेक्स बनाएं तो इसके साथ आप इसे ग्रैंड कर सकते हैं और अब यह हमारा होमेट सेरलेक्स बनकर तयार हो चुका है यह देखे और अब इसे हम हाथो हाथ एरटाइट जार में भी भरकर रख लेंगे जिससे कि इसे यूज़ करने में आसानी रहेगी और आप इसे इस तरह से बनाकर लगबख एक महने तक स्टोर कर सकते हैं बिलकुल भी यह खराब नहीं होता है तो यह देखे मैंने इसे जार में भड़ लिया है और अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे अपने बच्चों के लिए कैसे बनाना है तो यह देखे इसे बनाने के लिए मैंने यह पैन ले लिया है अब इसमें हम एक चोटा चमच भरकर सेरलेक्स पाउडर डाल देंगे तो आप सेरलेक्स पाउडर की क्वांटिटी बच्चे की डाइट के साब से कम यह ज़दा कर सकते हैं और अब इसमें हम मिलाएंगे पानी तो एक बड़ा गलास भरकर पानी हम पैन में डाल देंगे और अब इसे मिला लिया है और अब इसे घैस पर रखकर पका लिए तो मैंने इसे घैस पर दिया है اب इसे चैट करते रहेंगे नहीं तो इसमें लंब्स भी पढ़ सकते हैं तो इसे पकाते हुए मुझे दो मिनट हो चुके हैं अब इसमें हम मिलाएंगे एक चुटकी नमक तो अगर आप इसे दस महीने से छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप नमक स्किप कर सकते हैं दस महाइने से उपर के बच्चों के लिए आप इसमें नमक एड़ कर सकते हैं तो नमक मैंने डाल दिया है मिक्स कर लेंगे से और इसे दो मिनिट के लिए और पकने देंगे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर तो फूट को पकाते हुए टोटल मुझे चार से पांच मिनिट हो तो फूट अब सर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है और अब इसे हम सर्विंग बॉर्ड में निकाल लेंगे और यह बनकर तयार हो चुकी है आपके घर के बच्चों के लिए सूपर हैल्दी टेस्टी से लेक्स रेसिपी और देखना आपने इसे बनाना कितना आसान है त और कैसी लगी आपको आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज आप इसे लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा साथ ही बैल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजेगा तो फिर मिल